तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सेवन देख रहे हैं। अच्छा क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है, बिल्कुल सिक्स फाइव की तरह ही है थोड़ा बहुत। तो देखते हैं इसमें क्या बोल रहा है कि a vertical tower stands on a horizontal plane and surmounted by a vertical flagstaff of height six metre. बोल रहा कि एक vertical tower है, इसके ऊपर क्या है, एक flagstaff जो है वो रखा हुआ है, उसके ऊपर खड़ा है, ठीक है ना, जिसका हाइट हमें दे दिया है सिक्स मीटर, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या बोल रहा है क्वेश्चन में वो देख लेते हैं कि at a point on the plane the angle of elevation of the of the bottom of the flagstaff is thirty degree. कोई एक पॉइंट है ग्राउंड पर ए, और वहाँ से क्या हो रहा है कि एंगल ऑफ एलिवेशन जो बन रहा है इस flagstaff का बॉटम का, वो बन रहा है थर्टी डिग्री, ठीक है। बोला and that the that of the top of flagstaff is sixty degree, और यहीं से जो flagstaff का जो टॉप है इसको जब देखा जा रहा है तो ये सिक्सटी डिग्री बन रहा है। तो आगे क्या बोल रहा है कि find the height of the tower. तो बताइए कि इस टावर का हाइट क्या होगा। इसको मैंने एच मान लिया है। अब देखो कैसे सॉल्व करेंगे, इजी है। सबसे पहले काम करते हैं हम लोग, ये ट्रायंगल ले लेते हैं, ट्रायंगल डी, इसका मतलब ए बी, यहाँ पे मैं सी ले रहा हूँ, ठीक है। तो मैं ये ट्रायंगल ले रहा हूँ, कौन सा, ए बी डी, इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं। तो in triangle A B D देखो तो in triangle A B D ninety degree at B, तो चलिए तो क्या हो जाएगा हमारा tan sixty is equal to क्या हो जाएगा, tan sixty degree is equal to हो जाएगा हमारा B D upon A B. Tan sixty का वैल्यू पुट कर दो, टेन सिक्सटी नहीं टेन थर्टी होगा ना, क्योंकि इस ट्रायंगल में टेन थर्टी बनेगा हमारा, थीटा हमारा थर्टी डिग्री है इस ट्रायंगल में तो थर्टी होगा। तो चलिए टेन थर्टी का वैल्यू अगर मैं पुट करूँ तो क्या हो जाएगा हमारा one upon root three is equal to B D, B D को मैंने एच माना है हाइट ऑफ the tower, और ए बी को मैंने वाई मान लिया है। अब चाहो तो ए बी को ए बी भी लिख सकते हो या फिर मैं मैंने वाई लिख दिया है तो आप वाई लिख दो। यहाँ से मैं वाई का वैल्यू निकाल रहा हूँ तो वाई is equal to क्या हो जाएगा हमारा, वाई is equal to हो जाएगा कि रूट थ्री एच। चलिए इसको मैं क्वेश्चन वन मान लेता हूँ। अब एक काम कर रहे हैं, एक ट्रायंगल कौन से लेते हैं, ए बी सी, ये बड़ा वाला ट्रायंगल लेते हैं। तो देखो तो बड़े वाला ट्रायंगल में क्या हो जाएगा, in triangle A B C ninety degree at B, B पर नाइन्टी डिग्री है तो tan sixty degree is equal to क्या हो जाएगा हमारा कि बी सी है ना, B C upon A B हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा ए बी।
बी सी बोले तो ये पूरा पूरा अपॉन हो गया हमारा ए बी। चलिए अब यहाँ से टेन सिक्सटी का वैल्यू पुट करता हूँ, तो टेन सिक्सटी होता है हमारा रूट थ्री, तो root three is equal to है ना बी सी हो गया हमारा कितना, ये जो पूरा बी सी है ये कितना हो गया सिक्स प्लस एच है ना, तो ये मैं लिख दे रहा हूँ सिक्स और प्लस एच जो हम लोगों ने हाइट माना था टावर का वो हो गया, अपॉन क्या है ए बी, तो ए बी हमारा वाई है तो इसको मैं वाई रहने देता हूँ और फिर से मैं यहाँ से वाई का वैल्यू निकाल लेता हूँ, तो वाई is equal to क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा six plus h upon root three, ठीक है। तो ये हो गया हमारा किसका value y is equal to आ गया। अब एक y का वैल्यू हमारा यहाँ भी आया था, तो अगर हम दोनों को, अगर इसको मैं इक्वेशन टू मान लेता हूँ तो फ्रॉम वन एंड टू से देखो क्या हो जाएगा, फ्रॉम वन एंड टू से देखो तो क्या हो जाएगा, y का वैल्यू यहाँ भी आया था हमारा रूट थ्री एच, तो ये हो गया root three h is equal to y का वैल्यू यहाँ भी है हमारा क्या है six plus h upon root three. तो यहाँ से हम h आराम से निकाल सकते हैं, इसको इधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा ये हमारा कि root three into root three three हो जाएगा, तो थ्री एच है ना is equal to six plus h. इस एच को इधर भेजता हूँ तो क्या हो जाएगा, this implies to H, क्योंकि थ्री एच में से एक एच माइनस हो जाएगा तो two h is equal to six. Finally h का वैल्यू हमें यहाँ से निकल जाएगा, तो एच is equal to क्या आ जाएगा हमारा यहाँ से, जब ये टू उधर जाएगा तो कट जाएगा तो थ्री आ जाएगा हमारा, इसको काट दो टू वन टू टू थ्री जो है ना, तो एच का वैल्यू थ्री आ गया। यही हो गया हमारा हाइट ऑफ the tower. तो hence height of tower is कितना है, तो थ्री है, तो थ्री मीटर। यही हो गया हमारा आंसर। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।